हाँ जी student, new topic new concept क्या है? Break even chart. Basically sir यहाँ पे ना चार्ट से मतलब है ग्राफिकल फॉर्म में जो इस तरीके से होता है, इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करने को चार्ट बोलते हैं। और sir break even, break even वही है जो कि पहले देखा था, break even point, that is क्या था सर? फिक्स कॉस्ट अपॉन में या तो सीपीयू रख लो या पीवीआर रख लो, ये ब्रेक इवन पॉइंट था। इसी ब्रेक इवन पॉइंट पे हमें बताना होता है कि सर ब्रेक इवन चार्ट बनाइए। तो एक ग्राफिकल फॉर्म में जैसे कि आपके सामने देखोगे, एक मैंने कोशिश करी है कि छोटा सा बता दूं आपको, ये इस तरीके से एक ग्राफिकल फॉर्म में बताना है, ठीक है सर। ग्राफिकल फॉर्म में क्या बताएंगे? अब ब्रेक इवन क्या होता है हमारा? ब्रेक इवन का मतलब होता है जहां पे total cost is equal to sales हो जाए, यानी सेल्स हमारे टोटल कॉस्ट को रिकवर कर रहा है। अल्टीमेटली बोले तो no profit and no loss. Simple सी हम भाषा में बात करें तो no profit no loss sir. इसे क्या नाम दिया? Break even chart. तो चार्ट का मतलब क्या था सर? ग्राफ में बना देना। तो जनरली हमारा जो सेल्स होता है ना, ये मान लेते हैं जीरो होता है, ये एक्स है और ये वाई है, तो सेल्स तो हमारा ऐसे ही जाएगा। क्वेश्चन में भी देखेंगे हम, जीरो से स्टार्ट हो जाता है sales. Total cost, fix cost कहीं भी जाएगा तो फिक्स कॉस्ट ऐसे कांस्टेंट रहेगा। सेल्स तो बढ़ता जाएगा, ऊपर जाता जाएगा, फिक्स कॉस्ट थोड़ी बढ़ेगा, वो तो कांस्टेंट रहेगा। और टोटल कॉस्ट का अगर डायग्राम बनाएं तो टोटल कॉस्ट यहाँ से स्टार्ट होगा, जहाँ से फिक्स कॉस्ट स्टार्ट होगा, तो ये कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे को काटेंगे। मेरा सही से नहीं बन पाया, मैं इसलिए अभी दिखाऊंगा आपको। जहां आपस में एक दूसरे को ये काट देंगे ना, टोटल उसे बोलेंगे जहां पे टोटल कॉस्ट। इनफैक्ट मैंने यहाँ पे तो ऊपर ले लिया, जहां पे ये आपस में काटेंगे उसको बोला जाएगा ब्रेक इवन पॉइंट, जहां पे फिक्स कॉस्ट इक्वल हो जाता है टोटल कॉस्ट के, सॉरी टोटल कॉस्ट इक्वल हो जाता है सेल्स के। तो बहुत सिंपल है, ध्यान रखिए। ब्रेक इवन चार्ट क्या है? ब्रेक इवन पॉइंट को ही एक ग्राफिकल फॉर्म में प्रेजेंट करना। चलिए देखते हैं सर कैसे ग्राफिकल फॉर्म में। आपके सामने एक पहले से इसलिए मैंने बना लिया, रखा हुआ है ताकि आपको दिक्कत ना हो। ये है ब्रेक इवन चार्ट।
मैं कुछ एग्जाम्पल लेके फिर साथ के साथ चलूँगा समझाने के प्रोस्पेक्टिव से, ठीक है। चलिए सर देखिए, अब देखिए ये जो है ये कॉस्ट रेवेन्यू, कॉस्ट का मतलब what sir, देखिए यहाँ पे क्या क्या लाइनें हैं पहले मैं बता दूं। एक तो हमारा जो जा रहा है, एक तो सेल्स, सेल्स की लाइन गई, उसके बाद हमारा क्या है total cost. Sir total cost that is a fix cost plus में variable cost, fix cost plus में वेरिएबल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट के बाद अब इसके बाद एक लाइन है हमारा फिक्स कॉस्ट का, ठीक है, एक लाइन है हमारा फिक्स कॉस्ट का। क्लियर? ये चीजें हम ग्राफिकल में, हमने नीचे जो रखा है यूनिट रखा है सेल्स में, कितने यूनिट सेल होंगे, जैसे तीन में मल्टीपल है ये, तो दो है यानी दो हज़ार यूनिट बेचेंगे, चार बेचेंगे, छः हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार, बारह, चौदह, अठारह, एक ऐसा एग्जाम्पल कंटिन्यू ले लिया। यहाँ रुपीज़ के टर्म्स में दो चीज़ें हैं, एक तो कॉस्ट की भी बात कर रहे हैं और एक रेवेन्यू, दोनों सेल्स। नीचे यूनिट है, ऊपर रुपीज़ है, जैसे बीस हज़ार, चालीस हज़ार, साठ हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख बीस, आ, एक, आ, सौ है तो इसमें भी आपका हो जाएगा तो एक लाख हो जाएगा, एक लाख बीस हज़ार, तो ऐसे चलता रहेगा। अब आप ध्यान से देखिए कि जो हमारा सेल्स है ना वो ज़ीरो से स्टार्ट है और ये पॉइंट हमारा सेल का जा रहा है, ध्यान दीजिएगा ये पॉइंट हमारा किसका है सर, ये पॉइंट सर हमारा सेल का है। इनफैक्ट मैं सीधी लाइन खींच दूं तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपको समझाने के लिए, ठीक है। ये देखिए यहाँ से ये लाइन जो गई ये किस चीज़ की है सर, सेल्स की है। ये लाइन किसकी है हमारी सर, ये है सेल्स की। यानी जैसे जैसे हमारा यूनिट बढ़ेगा सेल्स बढ़ेगा, यूनिट बढ़ेगा सेल्स बढ़ेगा, यूनिट बढ़ेगा, बढ़ता जाएगा। फिक्स कॉस्ट क्वेश्चन में कहीं ना कहीं जाके सत्तर हजार रुपए है, फिक्स कॉस्ट क्वेश्चन में बीच में आया है, तो आप देखेंगे ना ये लाइन जो है वो है फिक्स कॉस्ट की। सपोज फिक्स कॉस्ट जो है वो सेवेंटी थाउजेंड है टोटल, क्योंकि साठ और अस्सी के बीच में है तो फिक्स कॉस्ट क्या है हमारा सत्तर हजार। एक क्वेश्चन भी देख लेंगे इसके ऊपर। तो यानी सर ये वाला आपस में तो काट नहीं रहा है यहाँ पे। मैंने कहा था सर अगर मैं बात करूं ब्रेक इवन का, ब्रेक इवन पॉइंट की, तो कब होगा, जब सर टीसी हो जाएगा इक्वल टू सेल्स। तो सर ये सेल्स है और that is a not TC. अब टीसी का लाइन यहां से स्टार्ट करेंगे। क्यों सर यहां से क्यों स्टार्ट करोगे टीसी? क्योंकि जीरो लेवल पे, जीरो लेवल पे जब हम सेल नहीं करेंगे जीरो लेवल पे, तो हमारा वीसी भी जीरो होगा, लेकिन एफसी उस जगह पे हमेशा होगा सत्तर हजार रुपए। तो जीरो लेवल पे भी देखा जाए तो टीसी हमारा आएगा सत्तर हजार।
ये वीसी है। तो जीरो लेवल पे बीसी, वीसी कितना है? जीरो। एफसी कितना रहेगा? सत्तर, क्योंकि ये तो चेंज नहीं हो सकता, किराया मकान का तो देना ही देना है सर। तो जीरो लेवल पे पूरे सत्तर हजार रुपए गए। तो यहाँ से देखा हमने जीरो सत्तर, तो यहीं से टीसी स्टार्ट होगा, दैट इज अ टीसी। अगर आप बोलते हैं ना सर वीसी, तो वीसी भी यहीं से स्टार्ट हो जाता, सेल से नीचे नीचे चलता वो। एफसी कांस्टेंट है, टीसी तो यहीं से स्टार्ट होगा सर। तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे टीसी है, ये लाइन है ना, ये न्यू लाइन जो मैंने दिया है दैट इज टीसी, और ये क्या है सर? सेल्स है, और ये क्या है सर? एफसी है। तीन लाइन खींच दी मैंने, जो कि मैंने आपको बताया, वन टू और थ्री, ये तीन चीजें। अब देखेंगे मैंने क्या कहा, जहाँ पे टीसी और सेल्स इक्वल हो, तो आप ऑब्जर्व करोगे सर कि टीसी और सेल्स कहाँ इक्वल है, टीसी गया तो इस जगह पे ये हमारा पॉइंट आ गया। तो ये वाला जो पॉइंट जहाँ पे टीसी और सेल्स आपस में कट हो रहा है, इसको हमने नाम दे दिया ब्रेक इवन पॉइंट। पहले यहाँ तक देखिए कोई दिक्कत, यहाँ तक कोई दिक्कत, इसको क्या नाम दे दिया? Break even. तो क्या बोला था? ब्रेक इवन चार्ट। तो ब्रेक इवन चार्ट में ये ग्राफ को चार्ट बोला गया, और इसी के अंदर अगर हम रिप्रेजेंट कर दें उसको, जहाँ पे आपस में टोटल सेल्स, अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूँ तो where total sales and where sales and total cost आपका आपस में जहाँ पे कट होगा, आपस में इक्वल हो जाएगा, वहाँ पे क्या माना जाएगा? ब्रेक इवन पॉइंट। तो ये हमारा ब्रेक इवन पॉइंट है। कुछ चीजें इसमें समझने वाली चीजें हैं। इसका मतलब सर जितना भी ये वाला एरिया है ना, ये वाला एरिया, जितना भी आपका एरिया ये है, समझिएगा, ये वाला एरिया, ये सारा एरिया सर लॉस है, ये सारा एरिया सर लॉस है। कैसे सर लॉस कैसे है ये सारा एरिया? ये सारा एरिया लॉस है, क्योंकि भैया प्रॉफिट आपका जब यहाँ पे क्या है, आपने सेल किया, लेकिन आपका टोटल कॉस्ट तो इतना है, आप सेल्स आप 2000 यूनिट कर रहे हो 20,000 रुपए का, लेकिन कॉस्ट आ रहा है आपका 70,000, तो नुकसान ही होगा ना।
तो ये सारा का सारा एरिया क्या है, लॉस है। इसके बाद इस ब्रेक इवन पॉइंट के बाद देख रहे होंगे आप, ये तेजी से, जितनी तेजी से लॉस था, जितना कम माल बेचेंगे लॉस ज्यादा, माल बेचते जाएँगे फिक्स कॉस्ट रिकवर होता जाएगा, रिकवर होता जाएगा, रिकवर होता जाएगा, रिकवर होता जाएगा। जैसे फिक्स कॉस्ट रिकवर होगा फिर प्रॉफिट बढ़ने लग जाएगा। तो एक टाइम पे ऐसा एरिया आ जाता है, जैसे कि आप देखिए यहाँ पे ये जो एरिया है इसको क्या नाम देते हैं सर, इसको देते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, angle of incidence, angle of incidence ये वाला एरिया जहाँ से प्रॉफिट होना चालू होता है, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस ये वाला एरिया है। एंगल का मतलब कोण, यहाँ से इंसिडेंस मतलब प्रॉफिट होना चालू हो जाएगा इस एरिया से, करेक्ट। इसको बनाइएगा जरूर आप, आपकी किताब में भी होगा, नोट्स में भी देख के मैं कुछ क्वेश्चंस भी दूँगा, उसके हिसाब से बनाइएगा। अब सर जैसे जैसे एरिया बढ़ता जाएगा तो ये वाला एरिया मान लो यहाँ पे बोलो यहाँ से यहाँ तक क्या है सर, प्रॉफिट, और यहाँ से यहाँ तक क्या है सर, वेरिएबल कॉस्ट, और यहाँ से यहाँ तक फिक्स कॉस्ट है। तो ये वाला जो एरिया है ना हमारा सर, अगर मैं इस एरिया की बात करूँ तो ये वाला एरिया क्या है सर, ये वेरिएबल कॉस्ट है, और ये वाला एरिया क्या हो गया सर, फिक्स कॉस्ट हो गया, और ये वाला एरिया क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। अब देखिए fix cost plus variable cost plus profit क्या बनता है हमारा, जाके सेल्स बन जाता है, ठीक है। तो और मार्जिन ऑफ सेफ्टी की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या है यहाँ पे देखिए, जहाँ पे ध्यान दीजिएगा टोटल सेल्स मान लेते हैं इतने का है, तो यहाँ से यहाँ के बीच का जो भी ड्यूरेशन होगा एमओएस होगा, क्योंकि एक्चुअल सेल्स ये है हमारा, यहीं तक हमने सेल्स की बात करी है, तो एक्चुअल सेल्स यहाँ तक है, तो और ब्रेक इवन सेल्स यहाँ तक है, तो ब्रेक इवन सेल्स और एक्चुअल सेल्स के बीच का जो फासला होता है उसको क्या नाम देते हैं sir, margin of safety, that is a actual sales, ठीक है। तो सर ये था ब्रेक इवन चार्ट। होपफुली आपको ये ब्रेक इवन चार्ट समझ में आया होगा। जिसको डाउट हो कमेंट में जरूर लिखिएगा, फिर हम इससे रिलेटेड कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखेंगे और फिर उसको अलग-अलग पॉइंट से हम ब्रेक इवन चार्ट बनाएँगे, ठीक है। चलिए फिर चलो अभी कर लेते हैं, अभी देख लेते हैं। पहले इसको आप नोटिंग करिए, फिर देख लेते हैं हम कुछ क्वेश्चंस और उससे रिलेटेड चार्ट्स।
जी सर, एक क्वेश्चन देखते हैं। आपके सामने एक क्वेश्चन है, हाजिर। इसमें break even chart draw करना है, ठीक है। जैसे पिछला जो क्वेश्चन था ना उसी का मान लेते हैं यहाँ पे, इसका break even chart draw करना है। हालांकि मुझे ये पहले दिखाना चाहिए था, फिर बाद में वो, कोई बात नहीं। कहता है सर फिक्स कॉस्ट एफसी दे रखा है, क्वेश्चन लिख ही रखा है, इसको उतारने की क्या जरूरत है। तो break even पॉइंट का फॉर्मूला लिखिए sir, break even point. Sir break even point होता है हमारा एफसी अपॉन में पीवीआर, ठीक है। सर एफसी क्वेश्चन में गिवन है क्या? बिल्कुल सर गिवन है। पीवीआर दे रखा है? नहीं सर, पीवीआर वेरिएबल और इससे निकाला जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पे देखा जाए तो सेल्स रुपीस के टर्म्स में भी गिवन है और यहाँ पे सेल्स यूनिट के टर्म्स में भी गिवन है, बोथ गिवन है, तो हम सीपीयू भी रख सकते हैं, बाकी हम निकाल लेते हैं। आपका निकालना है सबसे पहले पीवीआर क्या होता है सर? पीवीआर होता है हमारा contribution divided by sales into में हंड्रेड। सर कंट्रीब्यूशन क्या होता है सर? कंट्रीब्यूशन होता है सेल्स माइनस में वेरिएबल कॉस्ट। तो पहले सेल्स ही ले लेते हैं सर, सेल्स 140 माइनस में वीसी 60, तो ये आ गया 80। 80 क्या आ गया? कंट्रीब्यूशन। फॉर्मूले में पुट करिए 80 डिवाइडेड बाय 140 इंटू में 100, तो दैट इज 80 डिवाइड 140 इंटू में 100, दैट इज 57। शायद मैंने यहाँ गलत, आठ छः चौदह, ठीक है, 57.14 आ गया ये, दैट इज पीवीआर। अब यहाँ फॉर्मूले में फिक्स कर देते हैं, ये आ जाएगा हमारा 40,000 और ये आया हमारा 57, तो 0.5714, तो 40,000 डिवाइडेड बाय 0.5714, तो ये आ गया सत्तर हज़ार रुपये। सत्तर हज़ार तीन आया राउंड फिगर में सत्तर हज़ार, तो सत्तर हज़ार break even पॉइंट है हमारा। यानी अगर चार्ट में हम ड्रॉ करें, पहले मैं रफली समझा देता हूँ फिर मैं आपको पीछे लेके चलूँगा। अगर मैं चार्ट में ड्रॉ करूँ ताकि आपको थोड़ा आइडिया हो जाए ना, इधर क्या रखेंगे सर यूनिट, इधर क्या रखेंगे सर कॉस्ट, और क्या रखेंगे सर सेल्स। यहाँ पे हम 2000 का गैप ले लेंगे, जैसे कि मान लो दो हज़ार यूनिट, चार हज़ार यूनिट, क्योंकि यूनिट के टर्म्स में दे रखा है एक चालीस तक जाएगा, तो दो चार या बीस हज़ार का ले लेते हैं, है ना, बीस चालीस साठ, तो बीस चालीस साठ अस्सी सौ एक सौ बीस, ये तो यूनिट हो गया। सर सेल्स भी ऐसे ही ले लेते हैं ऊपर हम, बीस चालीस साठ अस्सी, रफली बता रहा हूँ, फिर मैं फेयर जो कर रखा है ना उधर इमेजेस में वो मैं दिखा दूंगा। ठीक है सर। अब सेल्स तो हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा, यूं चला जाएगा, क्योंकि बीस पे बीस होगा, चालीस पे चालीस होगा, साठ पे साठ होगा, क्योंकि दोनों यूनिट बराबर है ना हमारा। देखो बीस हज़ार पे बीस हज़ार यूनिट पे बीस हज़ार का सेल्स, चालीस साठ सत्तर, तो ये हो गया सेल्स सर। फिक्स कॉस्ट दे रखा है हमें चालीस, तो चालीस फिक्स कॉस्ट, ये कांस्टेंट चला जाएगा। और टोटल कॉस्ट यहाँ से उठ के जाएगा और यहाँ से उठ के जाने के बाद ये ऐसे जाएगा, यानी जब हमारा आएगा सत्तर हज़ार यहाँ पे कट करेगा तो ये सर पॉइंट बनेगा, ये वाला एरिया सारा सर लॉस का होगा, ये होगा आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस, यहाँ पे होगा आपका सारा का सारा एफसी। तो ये कंटिन्यू जो हमने पहले देखा था, ये रफली बनाया, आप प्रॉपर स्केल से ड्रॉ करिएगा। चलिए सर फेयर देख लेते हैं क्या होता है फिर सर। चलिए सर ये आपके सामने ग्राफ है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैंने कहा था आपका सेल्स आ गया, सेल्स इन यूनिट, ये देखिए आपका बीस हज़ार, बीस हज़ार यूनिट, चालीस हज़ार यूनिट, साठ हज़ार यूनिट और अस्सी हज़ार यूनिट, एक लाख यूनिट और एक बीस, टोटल एक चालीस तक ले जाना था, ये आ गया। यहाँ पे आपका हो गया रुपीस के टर्म्स में अस्सी, एक और देन ये भी गया एक चालीस तक। अब बीस पे बीस सेल्स के लाइन देखिए आप, सेल्स की लाइन ये चली गई। सर ऐसे कैसे गया सेल्स का लाइन, ये प्रॉपर ही दिख जाएगा आपको ना, बस मैं स्ट्रेट लाइन के लिए यूज कर रहा हूँ ये। सर ये ऐसे कैसे गया सेल्स का लाइन, क्योंकि बीस एक हज़ार पे एक हज़ार की सेल होगी, बीस हज़ार यूनिट पे बीस हज़ार, एक रुपये यूनिट पड़ रहा है तो सेल्स ऐसे गया। यहाँ पे चालीस पे ये टीसी है सर, ये क्या है, ये है एफसी, मैंने टीसी गलती से बोल दिया, ये है एफसी सर, सर ये है सेल्स, अभी समझाया था वही एग्जैक्ट। और यहां से कुछ हमारा जा रहा है, यहां से देखिएगा, यहां से, ओहो यहाँ से ये लाइन लेके गए टीसी का, ठीक है ना। ये लाइन किसका था हमारा? टीसी का। तो टीसी और एफसी ने कुछ इस लेवल पे काटा है, तो आप ध्यान से देखोगे ना तो टीसी और एफसी जो कट कर रहे हैं ना आपस में, वो लेवल कुछ ये है यहाँ, और ये 80 और 60 के बीच में है, दैट इज अ 70। उसे क्या मानेंगे हम? 70, 70 मान लिया उसे। क्लियर? तो सर ये वाला एरिया कौन बताएगा क्या है, कमेंट में बताना। ये वाला एरिया क्या है सर? ये वाला एरिया सारा का सारा लॉस है। अच्छा सर, यस। और सर ये वाला एरिया यहाँ पे क्या है? ये वाला एंगल ऑफ इंसिडेंस, और ये वाला एरिया सारा प्रॉफिट वाला एरिया है, ये प्रॉफिट प्रॉफिट है, और ये हमारा फिक्स कॉस्ट और ये वेरिएबल कॉस्ट और ये हमारा प्रॉफिट, और हो गया हमारा break even chart ready. समझ में आया आपको? क्लियर है कैसे? तो रिपीट ही होगा बस इसमें लाइन चार्ट में। तो कई बार एग्जाम में पूछा गया कि break even chart draw करिए, तो बहुत सिंपल है फटाफट, लेकिन देखिए प्रैक्टिस करेंगे ना तभी होगा आपका। जैसे मैंने कहा कुछ क्वेश्चंस भी देखा हमने, एक क्वेश्चन देख लिया। चलिए अब इसके अंदर हम break even chart बनाएंगे एक अगले क्वेश्चन में, ध्यान दीजिएगा। पहले यहां तक देखिए, फिर हम इंक्रीज और डिक्रीज की बात करेंगे। यहां तक देख लीजिए पहले आप।